इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
जीईआरडी एक पुरानी यानी कि दीर्घकालिक स्थिति है जो कभी कभार होने के बजाय लगातार नाराज़गी होने जैसी है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपके पेट के ऊपर की मांसपेशी बहुत अधिक आराम करती है और पेट की सामग्री को आपके अन्नप्रणाली और मुंह में वापस आने देती है। Waypra-Kid tablet MD proton pump inhibitor नामक दवाओं के समूह से संबंध रखता है। यह आपके पेट में बनने वाले एसिड की मात्रा को कम करता है और नाराज़गी और एसिड रिफ्लक्स से जुड़े दर्द से राहत देता है। आपको इसे ठीक वैसे ही लेना चाहिए जैसा कि इसके प्रभावी होने के लिए निर्धारित किया गया है। जीवनशैली में कुछ सरल परिवर्तन जीईआरडी के लक्षणों को कम करने में मदद कर सकते हैं। इस बारे में सोचें कि कौन से खाद्य पदार्थ नाराज़गी पैदा करते हैं और उनसे बचने की कोशिश करें। छोटे और अधिक बार भोजन करें। यदि आप अधिक वजन वाले हैं तो वजन कम करने का प्रयास करें और आराम करने के तरीके खोजने का प्रयास करें। सोने के तीन चार घंटे के अंदर कुछ न खाएं। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। गोलियों को गीले हाथों से न संभालें। इसे अपने मुंह में डालें लेकिन इसे निगलें नहीं। Waypra-Kid Tablet MD को खाली पेट लेना है। Waypra-Kid Tablet MD एक प्रोटॉन पंप इनहिबिटर यानी कि पीपीआई है। यह पेट में एसिड की मात्रा को कम करके काम करता है जो एसिड से संबंधित अपच और नाराज़गी से राहत दिलाने में मदद करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।